Okay, let's talk about hydrogen spectra. ये साथ साथ ही रदरफोर्ड मॉडल के टाइम पर ही चल रहा था और इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाई हमारी क्लासिकल फिजिक्स। जो जो चीज़ें ऑब्जर्व हुई वो अभी देखेंगे कि क्या एक्सप्लेन नहीं कर पाई, और एक्सप्लेनेशन आगे जाके बोहर मॉडल देगा इसकी, तो एक्सप्लेनेशन बोहर मॉडल पढ़ने के बाद देखेंगे, ठीक है। तो पर उन्होंने ऑब्जर्व क्या किया वो सब देख रहे हैं, तो देखते हैं इन्होंने क्या ऑब्जर्व करा। एटो पहले तो एटॉमिक स्पेक्ट्रा क्या बोलते हैं, ये एक स्पेक्ट्रोस्कोपी के अंदर आप सब ये पढ़ते हैं। स्पेक्ट्रोस्कोपी एक फिजिक्स की ब्रांच है, केमिस्ट्री में भी पढ़ते हैं स्पेक्ट्रोस्कोपी, वहाँ पर भी है। उनकी केमिस्ट्री वाले बोल देते हैं हमारी ब्रांच है, हम लोग बोलते हैं हमारी ब्रांच है ना, तो वो लोग भी पढ़ते हैं, हम लोग भी पढ़ते हैं। तो स्पेक्ट्रोस्कोपी में आपके पास जनरली क्या होता है कि हम मैटर के ऊपर रेडिएशंस डालते हैं। क्या करते हैं, मैटर के ऊपर रेडिएशन डालते हैं और फिर देखते हैं कि वो किस किस तरीके से उसको ऑब्जर्व कर रहा है, किस किस तरीके की चीज़ें एमिट कर रहा है, किस तरीके से बिहेव, बिहेव करता है। तो स्पेक्ट्रोस्कोपी एक फिजिक्स की ब्रांच है जिसके अंदर हम मैटर और रेडिएशन की इंटरेक्शंस को स्टडी करते हैं आपके पास, ठीक है। ओके, तो देखिए आपके पास एक जनरल सा आइडिया ये था कि कोई भी मैटर है तो अगर आप उस मैटर को क्या करेंगे, कोई भी मैटर है अगर आप उस मैटर को हीट कर देते हैं या फिर कोई भी फॉर्म ऑफ एनर्जी आप उसको दे देते हैं, तो ये चीज़ ऑब्जर्व करेगी कि वो हीट होने के बाद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन एमिट करने लग जाता है, हर एक वेवलेंथ की, मतलब डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ की, हर एक की तो ब्लैक बॉडी करती है। तो क्या ऑब्जर्व करा कि कोई भी मैटर है अगर आप इसको एनर्जी इसकी बढ़ा देते हैं हीट वगैरह करके, तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस जो है उनको एमिट करने लग जाता है। तो ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है इसको थोड़ा सा हम एग्जांपल देखते हैं कि जब सन से वाइट लाइट आ रही होती है, सन से वाइट लाइट आती है, तो बिल्कुल स्टार्टिंग में इस वाइट लाइट को अगर किसी प्रिज्म से गुजारा जाता है तो ये आपके पास सेवन कलर में टूट जाती है ना, विबग्योर के अकॉर्डिंग। तो सेवन कलर में आपके पास टूट जाती है। तो जो ये स्पेक्ट्रा होता था ना विबग्योर का, ये आपको एकदम कंटिन्यूस स्पेक्ट्रा दिखता है, कंटिन्यूस मतलब कोई गैप नहीं। आपके पास वॉयलेट कलर आता है, वॉयलेट कलर के बाद कोई गैप नहीं दिखता, इंडिगो, ब्लू, ग्रीन, येलो, इस तरीके से बाकी के कलर दिखते हैं। तो कैसा स्पेक्ट्रा हुआ करता था, कंटिन्यूस। स्पेक्ट्रा एक्चुअली में क्या है, ये आपके पास स्पेक्ट्रा किसको बोल रहे थे, आपके पास डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ की अरेंजमेंट करी हुई है, वेवलेंथ्स की अरेंजमेंट है, इसी को बोलते हैं स्पेक्ट्रा, ठीक है। और विबग्योर के अंदर ये कैसे अरेंज करा जाता है आपके पास, इंक्रीजिंग वेवलेंथ के ऑर्डर में। तो विबग्योर में आपके पास इंक्रीजिंग वेवलेंथ या डिक्रीजिंग फ्रीक्वेंसी बोल लो, तो एक ए, मतलब कि एक सीरीज से आपने क्या लगा दिया, सारे कलर्स को अरेंज कर दिया, सारी वेवलेंथ्स को अरेंज कर दिया, उसको बोलते हैं स्पेक्ट्रा। एक सीरीज से सारे कलर्स को अरेंज कर देना, इसको बोलते हैं स्पेक्ट्रा, ठीक है। तो आपने उस शुरुआत में क्लासिकल फिजिक्स में क्या जानते थे कि लाइट जो है कंटिन्यूअस है, तो कोई भी एलिमेंट या कोई भी मैटर जो रेडिएशंस एमिट करता है वो जो एनर्जीज होती है आपके पास कंटिन्यूअस होती है, जैसे आपको विबग्योर में दिख रही है, ठीक है, कंटिन्यूअस होती है जैसे विबग्योर में दिख रही है। तो इनका स्पेक्ट्रा जो बनता है, स्पेक्ट्रा किसको बोल रहे हैं, इन्हीं की अरेंजमेंट को, डिफरेंट वेवलेंथ्स की अरेंजमेंट को, either increasing order of wavelength either decreasing order of wavelength, इसको क्या बोलते हैं, स्पेक्ट्रा। तो जो स्पेक्ट्रा बनता है वो आपके पास कंटिन्यूअस बनता है, ये हमको पहले पता था, ठीक है। अब जो ये स्पेक्ट्रा होता है, ये स्पेक्ट्रा दो तरीके का रहता है। ये स्पेक्ट्रा होता है आपके पास जो अभी ऑब्जर्व होने लग गए थे हमको बाद में, ये था आपके पास दो तरीके का होता है, लाइन एमिशन स्पेक्ट्रा और लाइन अब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा, और लाइन अब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा, ठीक है। स्पेक्ट्रा की बात कर रहे हैं। स्पेक्ट्रा जिसको कंटिन्यूअस समझा जाता था उसको लाइन नाम दिया गया इधर, लाइन। अभी देखते हैं कि जो, क्योंकि ये ऑब्जर्व हुआ हमको उसके बेस पे, तो इन्होंने क्या फाइंड आउट किया स्टार्टिंग में, हमको ये पता था कोई भी लाइट रे, कोई भी रेडिएशन आओ, उसको प्रिज्म से गुजारो, वो गुजरने के बाद जिस तरीके से अपने आप को डिस्ट्रीब्यूट करती है वो स्पेक्ट्रा बनेगा। तो इन्होंने क्या किया, जैसे हाइड्रोजन गैस ली या डिफरेंट डिफरेंट गैसेस का स्पेक्ट्रा उस टाइम पर ऑब्जर्व होने लग गया। तो इन्होंने जैसे हाइड्रोजन गैस ले ली एक ट्यूब के अंदर, जैसे ट्यूब ले ली कैसी भी, इसके अंदर इन्होंने हाइड्रोजन गैस ले ली और इसको कैसे भी गर्म कर दिया, गर्म कर दिया चाहे इसमें डिस्चार्ज दे दिया, मतलब कि पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई कर दिया, ठीक है। देनी तो एनर्जी है कुल मिला के। तो जब इसको एनर्जी दी तो हाइड्रोजन गैस जो उस एनर्जी को ऑब्जॉर्ब करके ये कुछ आपके पास रेडिएशन एमिट करेगा, जैसे हर एक मैटर करता है। उस रेडिएशन को जब प्रिज्म से गुजारा जाता है तो है ना, सोचा ये गया था कि क्लासिकल फिजिक्स के अकॉर्डिंग कि कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रा मिलना चाहिए, पर जब इसका स्पेक्ट्रा बनाया जाता है हाइड्रोजन गैस से किसी भी गैस का अगर स्पेक्ट्रा बनाया जाता है तो वहाँ पर आपको शार्प लाइंस मिलती है कलर्स की, कलर्स की बोल लो या रेडिएशंस की, sharp lines of wavelengths, different wavelength, sharp lines of different wavelength, line मिल रही है, कंटिन्यूअस नहीं, नहीं मिल रहा। तो हाइड्रोजन में इन्होंने क्या ऑब्जर्व करा कि आपके पास एक लाइन ये मिली, फिर ये जैसे इधर लाइन मिल गई, फिर इधर लाइन मिल गई, इस तरीके से लाइन मिल रही है, ना कि ऐसा कंटिन्यूअस एक के बाद दूसरा आ गया, बिल्कुल गैप ही नहीं है, ऐसा नहीं मिल रहा आपके पास, लाइन मिल रही है। तो इसको बोलते हैं लाइन एमिशन स्पेक्ट्रा, कि जब किसी भी गैस को आप गर्म करते हो या डिस्चार्ज उसमें इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करते हो, कुछ एनर्जी दे देते हो, तो वो कुछ रेडिएशन एमिट करती है शार्प लाइनिंग की फॉर्म में, ठीक है, कंटिन्यूस नहीं होता, लाइन की फॉर्म में। तो जो एमिट करी है ना इसने लाइन की फॉर्म में, उसको बोलते हैं लाइन एमिशन स्पेक्ट्रा। तो ये कंटिन्यूस सोचते थे, इधर लाइन मिल रही है। अब्जॉर्प्शन किसको बोलते हैं, आपने क्या किया, वही मैटर रेडिएशन ऐसे ली, जैसे हाइड्रोजन गैस ही हो सकती है, पीछे एक ब्लैक स्क्रीन बना दो भाई, पीछे एक ब्लैक स्क्रीन बना दो, हाँ, उसमें क्या करो आपके पास वाइट लाइट डालो, पहले हाइड्रोजन गैस को हटा लो, वाइट लाइट डालो तो ब्लैक स्क्रीन एकदम वाइट हो जाएगी, मतलब पूरी चमक जाएगी, ग्लो हो जाएगा आपके पास, है ना। अब क्या करो, उसी वाइट लाइट को आप क्या गुजारो, हाइड्रोजन गैस से गुजार दो। जब आप उसको हाइड्रोजन गैस से गुजारेंगे तो देखेंगे कि आपके पास सारे कलर नहीं मिल रहे। तो यहाँ से जब हाइड्रोजन गैस से गुजारा तो आपने देखा कि लाइन ही मिल रही है आपको। तो वाइट लाइट जो सात कलर रखती थी, सात कलर हाइड्रोजन से जब आपके पास गए तो हाइड्रोजन ने क्या किया होगा, अंदर जाके कुछ कुछ कलर्स को ऑब्जॉर्व कर लिया, बस कुछ को ही जाने दिया। तो जो अंदर ऑब्जॉर्व हो गए वे डार्क दिख रहे हैं आपको, वहाँ पे डार्क दिख रहा है आपको जो ऑब्जॉर्व हो गए, और कुछ जो वाइट लाइट के अंदर थे जो ऑब्जॉर्व नहीं हो पाए वे आपके पास पहुँच रहे हैं। तो कुछ ऑब्जॉर्व हो रहे हैं, कुछ पहुँच रहे हैं, तो इसको बोलते हैं लाइन अब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा। आपने वाइट लाइट डाल ली किसी भी गैस के ऊपर, हीलियम हो गया चाहे हाइड्रोजन हो गया, तो वाइट लाइट में से सात जो वेवलेंथ होती है आपके पास विबग्योर वाली, उनमें से कुछ ऑब्जॉर्व हो जाती है और कुछ ही स्क्रीन पर आपको दिखती है लाइनिंग के फॉर्म में। बीच का कंटिन्यूस तो हटा ही दिया, बीच में से जैसे ग्रीन खा लिया तो ग्रीन वाली लाइन तो हट गई आपके पास, है ना। तो लाइनिंग ही दिखती है आपको, इसको बोलते हैं लाइन अब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा। तो इस तरीके का दो तरीके का स्पेक्ट्रा रहता है, लाइन अब्जॉर्प्शन चाहे एमिशन। एमिशन में मैटर खुद एमिट करता है और अब्जॉर्प्शन वाले में उस पर वाइट लाइट डाली जाती है। वाइट लाइट का ही स्पेक्ट्रा एक्चुअली में वो होता है जिसमें से कुछ अब्जॉर्ब हो गया होगा। और ये देखा गया कि हाइड्रोजन की बात कर लो या किसी की भी, वो जिस तरीके की रेडिएशन एमिट करता है उसी तरीके की रेडिएशन अब्जॉर्ब कर रहा होता है। मतलब जिस जो जो वेवलेंथ उसने एमिट करी वही वही वेवलेंथ वो अब्जॉर्ब कर रहा है, ठीक है। तो ये है ना हाइड्रोजन गैस, चाहे आप आ, इंडिया से ले लो, मतलब कहीं से ले लो, हाइड्रोजन गैस कहीं की भी हो, ये इसका स्पेक्ट्रा हर जगह पे आइडेंटिकल बनता है, एक जैसा। तो जैसे आदमी के फिंगरप्रिंट आइडेंटिक मतलब एकदम यूनिक होते हैं आईडी किसी भी आदमी के फिंगरप्रिंट, इसी तरीके से किसी भी गैस का स्पेक्ट्रा एकदम यूनिक होता है। तो ये एज ए फिंगरप्रिंट की तरह काम करता है, मतलब कि गैसेस को पहचानने के भी काम आता है। स्पेक्ट्रा के बेस पे बहुत सारी प्रॉपर्टी पढ़ी जाती है गैसेस के इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में, बहुत सारी प्रॉपर्टी। स्पिन, इनफैक्ट जो स्पिन का कंसेप्ट आया था कि इलेक्ट्रॉन जो है, अभी तक तो बस सिर्फ ये बोला गया है कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों तरफ घूमता है, बाद में पता चलेगा इलेक्ट्रॉन खुद के अराउंड भी स्पिन करता है, जैसे अर्थ खुद के चारों तरफ रिवॉल्व करती है, है रोटेट करती है। तो इलेक्ट्रॉन का स्पिन का कंसेप्ट भी इन स्पेक्ट्रा से ही पता चला था आपके पास, है ना। इन लाइनिंग से वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी सब निकलती है, कितनी कितनी फ्रीक्वेंसी अब्जॉर्ब करती है, रिमिट करती है। एक्चुअली में इन लाइन से ही पता चलता है कि दो ऑर्बिट्स के बीच में कितना गैप है या कितनी कितनी ऑर्बिट कितनी ऑर्बिट है, मैक्सिमम ऑर्बिट कितनी हो सकती है, मिनिमम ऑर्बिट कहाँ हो सकती है, मतलब कम सबसे मिनिमम साइज की ऑर्बिट कौन सी है, मैक्सिमम साइज की ऑर्बिट कौन सी है, ये सब आपका स्पेक्ट्रा से पता चलता है आपके पास, ठीक है। तो स्पेक्ट्रोस्कोपी पूरी फिजिक्स है, उसकी डिटेल में क्यों जाना हमको, तो मैं जस्ट हाइड्रोजन के लाइन एमिशन स्पेक्ट्रा की बात करने जा रहा हूँ, जो चीज़ें ऑब्जर्व हुई और जो क्लासिकल फिजिक्स को समझ में नहीं आई आपके पास, ठीक है। ओके।
तो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा में क्या किया इन्होंने, हाइड्रोजन गैस ली एक ट्यूब के अंदर, उसको एनर्जी दी, कैसे भी दी, जैसे हीट दे दी या फिर उसमें से इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज पास कर दिया, तो उसने क्या कर दिया, हीट एनर्जी को ऑब्जॉर्व करके कुछ एमिशन स्टार्ट कर दिए। जब इसने एमिशन स्टार्ट करे तो देखो किस तरीके की radiations, hydrogen line emission spectra की मैं बात कर रहा हूँ फिलहाल, ठीक है, हाइड्रोजन लाइन एमिशन स्पेक्ट्रा। तो इनको क्या जब हुआ कि हाइड्रोजन में विजिबल कलर में आप यहाँ पर आपके पास रेड कलर की एक लाइन दिखी, रेड कलर की लाइन दिखी जिसकी वेवलेंथ शायद सिक्स फिफ्टी सिक्स के आसपास, six fifty six point three nanometre के आसपास थी, ठीक है। ओके, देख लेते हैं इसको, ये इतना ही होगा, हाँ six fifty six point three, इसको इन्होंने एच अल्फा लाइन, लाइन नाम दिया, ठीक है। ये फर्स्ट इसको रेड कलर की रेडिएशन मिली, हाइड्रोजन को गर्म वरम करने के बाद जो उसने रेडिएशन एमिट करी। क्लासिकल फिजिक्स सोचती थी कि रेड के बाद मतलब कि यहाँ पर सारे दिखने चाहिए थे कंटिन्यूअसली, पर कंटिन्यूअसली ना दिख के जो दूसरी लाइन मिली एच बीटा लाइन जिसका नाम दिया इन्होंने, मतलब second line, beta alpha beta first second को रिप्रेजेंट करने के लिए, ठीक है। तो दूसरी लाइन जो आपको इसको मिली वो आपके पास मतलब कि ग्रीन रीजन में आती थी जनरली, ब्लू इस ग्रीन, ग्रीन और ब्लू रीजन की थी, और इसकी वेवलेंथ आपके पास इसको जब हुई 483.1 नैनोमीटर के आसपास। In between H alpha and H beta, in between छः सौ छप्पन पॉइंट तीन नैनोमीटर एंड 483.1 नैनोमीटर कोई भी वेवलेंथ नहीं मिली, गैप मतलब कि कंटिन्यूअस नहीं है। क्लासिकल फिजिक्स बोलती थी, अभी बता रहे हैं क्लासिकल फिजिक्स क्या बोल रही थी, कंटिन्यूअस होना चाहिए था, पर यहाँ पर कंटिन्यूअस नहीं मिला। फिर इसके बाद एच गामा लाइन मिली और आपके पास एच गामा मतलब तीसरी लाइन मिली, ये 434 पॉइंट समथिंग नैनोमीटर के आसपास थी। तो ये याद करने की जरूरत नहीं है, दो का मतलब मैं याद कर लिया। अब क्या देखा, इनके बीच में गैप कम हुआ। फिर आपके पास नेक्स्ट लाइन मिली, गैप और कम हुआ। फिर नेक्स्ट लाइन मिली, गैप कम होता गया, गैप कम होता गया, और ये ला, लास्ट में आके आपके पास कंटिन्यूअस हो जाता है। तो एक्चुअली में पुराने टाइम पे, क्लासिकल फिजिक्स के टाइम पे एक्सपेरिमेंटल टेक्निक इतनी अच्छी नहीं थी, तो हम है ना इन स्पेक्ट्रा वगैरह को अलग अलग करके देख ही नहीं पाते थे, इनको रिजोल्व नहीं कर पाते थे, अलग करके नहीं दिखता था। तो हमको ये बस सिर्फ कंटिन्यूअस वाला पोर्शन दिख रहा होता था उस टाइम पर। जैसे जैसे एक्सपेरिमेंटल टेक्निक्स एडवांस हुई, आपकी रिजोल्विंग पावर बढ़ी। रिजोल्विंग पावर क्या है, दो चीज़ों को सेपरेट करने की, देखने की ताकत। रिजोल्विंग पावर बढ़ी तो आपको पता चला कि ये कंटिन्यूअस नहीं, इसमें लाइनिंग बनती है आपके पास, वे अलग अलग है। जैसे अगर इसके फैब्रिक को देखा जाए तो ये अभी दूर से तो कंटिन्यूअस दिखता है, पर इसको ध्यान से माइक्रोस्कोप से देखे या वैसे भी ध्यान से देखे तो इसमें आपके पास लाइनिंग लाइनिंग सी बनी हुई है, तो मतलब धागे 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 जुड़े होंगे आपके पास उस तरीके से। तो ये कंटिन्यूअस नहीं है, धागे है। तो दिक्कत किसमें, देखने में रिजोल्व नहीं कर पा रहे हैं कि आपको ये कंटिन्यूअस दिख रहा है। माइक्रोस्कोप से देखोगे धागे धागे दिखेंगे आपको, है ना।
तो एक्चुअली में थे तो ये स्टार्टिंग से ही बिना कंटिन्यूअस के, हम उसको देख नहीं पा रहे होते थे क्लासिकल फिजिक्स के अंदर। जैसे जैसे एक्सपेरिमेंटल टेक्निक्स इवॉल्व होती गई तो हमें पता चलता गया कि ये लाइट जो है ये कंटिन्यूअस नहीं है आपके पास, ठीक है। तो ये हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा में ये लाइट मिली विजिबल रीजन में, ये लाइट मिली विजिबल रीजन में, मतलब रेड ग्रीन वॉयलेट, इधर वॉयलेट आ गई आपके पास। ये सब कलर आंखों से दिखते हैं, ये सब कलर आंखों से दिखते हैं। तो ये कौन सा रीजन हुआ आपके पास, विजिबल रीजन। और इसकी खोज करी थी बाल्मर, साइंटिस्ट का नाम था, बाल्मर ने करी थी। तो बाल्मर सीरीज इसका नाम दे दिया गया। सीरीज मिलती है ऐसे, स्पेक्ट्रल सीरीज मिलती है, मतलब कि अलग अलग कलर का एक ग्रुप सा मिल गया, फिर गैप आ गया, फिर एक ग्रुप सा मिल गया, इस तरीके से। तो इसको बाल्मर सीरीज बोला जाता है। सीरीज ऑफ लाइन्स आपको मिल रही है तो इनको सीरीज में बोलते हैं। ये जहाँ पर जाके कंटिन्यूस होता है इसको बोलते हैं सीरीज लिमिट। इसको क्या बोलते हैं, सीरीज लिमिट। यहाँ पर आपके पास सीरीज की लिमिट आ गई, ठीक है। तो इस तरीके से बाल्मर सीरीज सबसे पहले ऑब्जर्व हुई थी। ये क्यों ऑब्जर्व हुई थी, क्योंकि ये विजिबल रीजन में पड़ती है और विजिबल रीजन आंखों से ही दिख जाता है, तो उसको ये सबसे पहले यही ऑब्जर्व हुई होगी जो आंखों से दिख गई, ठीक है। इसके बाद आपके पास लेमन सीरीज और पाश्चन सीरीज, पीफंड सीरीज और भी इस तरीके से पांच सीरीज हाइड्रोजन के अंदर खोज हुई। तो इधर गैप आने के बाद फिर से एक जैसे लाइट इधर मिली, फिर इधर वैसे ही उसी पैटर्न में लगभग, फिर थोड़े गैप के बाद एक और लाइन मिली, फिर कम होता गया, कम होता गया, और ये भी आपके पास कंटिन्यूस हो गया, ठीक है। तो इसमें भी आपके पास रहता है, जैसे कि अगर मैं देखूँ तो ये रहता है आपके पास 122 से इक्यानवे, ये 122 नैनोमीटर से 91 नैनोमीटर के आसपास ये जो रेडिएशन मिली ये आपको अल्ट्रा वायलेट रीजन में मिली, और ये लेमन ने खोजी थी भाई आपके पास, तो इसका नाम लेमन सीरीज नाम दिया गया, ठीक है। इनसे ज़्यादा है ये आपके पास, क्लियर है। और फिर आपके पास इनके बाद इंफ्रारेड रीजन में भी बिल्कुल सेम उसी तरीके से आपके पास मिली, ठीक है। इंफ्रारेड रीजन में भी सेम उसी तरीके से आपके पास मिली, सॉरी उस तरफ कंटिन्यूस निकलना, कंटिन्यूस इस तरफ होएगा, ठीक है, कंटिन्यूस इस साइड होगा। तो इंफ्रारेड रीजन में भी आपके पास फिर इसी तरीके से रेडिएशन मिली। तो ये आपके पास है इंफ्रारेड रीजन, और इसकी लेमन बाल्मर ये खोज करी पाश्चन ने। इसके बाद और भी खोज हुई, वे सब आपके पास किसने खोज करी, पाश्चन, ब्रैकेट, पीफंड, वो नाम आगे आ जाएंगे बोहर मॉडल के अंदर, ठीक है। तो ये आपके पास ऐसा इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ वेवलेंथ है, वेवलेंथ इस साइड बढ़ रही है भाई, वेवलेंथ जो है इस साइड बढ़ रही है। तो इन वालों की, पाश्चन वालों की, अल्ट्रावायलेट वालों की वेवलेंथ कम है, फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है इनकी, फिर इनके बीच में आ गई, फिर ये आपके पास नेक्स्ट वाली सीरीज आ गई आपके पास, ठीक है, वेवलेंथ के अकॉर्डिंग अरेंज है।
तो अगर मैं इधर वाले की किसी भी एक सीरीज में बात करता हूँ, ये मान लो एक सीरीज होगी, तो ये मैक्सिमम वेवलेंथ है, ये वाली इधर वाली सबसे वाली कौन सी होती है, उस सीरीज की मैक्सिमम वेवलेंथ है, maximum wavelength of Balmer series, Balmer series, इसकी मैक्सिमम वेवलेंथ ये है, इसकी मैक्सिमम वेवलेंथ ये है। मिनिमम कौन सी होती है, जो इस साइड है, तो ये आपके पास क्या होती है, minimum wavelength of Balmer series, ये मिनिमम वेवलेंथ है। ये इधर वाली जो अकेली लाइन दिखती है आपको जो सबसे राइट में, वो आपके पास मैक्सिमम वेवलेंथ के कोरस्पॉन्डिंग रहती है। तो अब ये जो आपके पास स्पेक्ट्रा मिल रहा था जो कि कंटिन्यूअस नहीं है, तो इसके बारे में ही एक्सप्लेन नहीं कर पाए कि ये कंटिन्यूअस क्यों नहीं मिल रहा है, कंटिन्यूअस मिलना चाहिए था, ठीक है। तो देखते हैं कि इस स्पेक्ट्रा में ये वेवलेंथ निकालने के लिए कि कौन सी वेवलेंथ कितनी, भाई इनकी भी अपनी वेवलेंथ होगी, इनसे ज़्यादा ही होगी आपके पास, है ना। वेवलेंथ का ऑर्डर आपको दिखा दिया, तो याद करने की जरूरत नहीं है वेवलेंथ का ऑर्डर, वो हम आगे फॉर्मूले से निकाल लेंगे। तो इसको एक्सप्लेन करने के लिए कि भाई कैसे बताएं कौन सा कितने की निकल रही है, कौन सी कितने की निकल रही है, तो इसको एक्सप्लेन करने के लिए जो बाल्मर ने है एक एम्पिरिकल फॉर्मूला दिया, मतलब जैसे तुक्के मार के फॉर्मूला बना देते हैं ना वो, कि अपनी चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए, तो एक एम्पिरिकल फॉर्मूला दिया जो इन वेवलेंथ्स को एक्सप्लेन कर सकता था, ठीक है। तो एम्पिरिकल फॉर्मूला बाल्मर ने दिया था स्टार्टिंग में, क्योंकि पहले बाल्मर ने खोज करी थी, तो अपनी सीरीज को एक्सप्लेन करने के लिए बाल्मर ने बोला कि जो वेवलेंथ यहाँ से दिख रही है आपको वन बाई लैम्डा, ये बराबर होगा आपके पास एक constant R divided by one by N square minus one by M square के बराबर होगा, ठीक है। एक्चुअली में बाल्मर ने थोड़ा सा अलग टाइप का फॉर्मूला दिया था, उसको मॉडिफाई करा था रिडबर्ग ने, ठीक है। बाल्मर ने थोड़ा सा अलग एम्पिरिकल फॉर्मूला दिया था, उसको थोड़ा और ज़्यादा मॉडिफाई करा था रिडबर्ग ने। वैसे ही बाल्मर फॉर्मूला लिख रहे हैं इसको, एक्चुअली में ये फॉर्म रिडबर्ग ने दी थी। तो जिधर आर जो है ये आपके पास क्या है, रिडबर्ग कांस्टेंट है, रिडबर्ग साइंटिस्ट का नाम था रिडबर्ग कांस्टेंट, और इसकी वैल्यू आपको याद रखनी है। ये आपके पास one point zero nine seven into ten की पावर सेवन मीटर होता है, ठीक है, सेवन पर मीटर। एक बार देख लेता हूँ इसकी वैल्यू, मेरे को एग्जैक्ट याद नहीं है। One point zero zero seven nine into, ठीक ठीक है, रिडबर्ग कांस्टेंट की वैल्यू ये रहती है। पर मीटर यूनिट कैसे आई, ये तो भाई नंबर है आपके पास, एन और एम नंबर है, तो इनकी तो कोई यूनिट नहीं होगी, तो लेफ्ट की यूनिट और राइट की यूनिट बराबर होनी चाहिए। ये लेंथ लैम्डा क्या होता है, मीटर में होता है, तो वन बाई एम मतलब कि मीटर इनवर्स इधर लिखा हुआ था, इसकी यूनिट भी मीटर इनवर्स होनी चाहिए, तभी इक्वेशन करेक्ट होगी, है ना। तो one point zero nine seven into ten की पावर प्लस सेवन पर मीटर, ये रिडबर्ग कांस्टेंट की वैल्यू है। एन और एम क्या है, एन और एम आपके पास नंबर्स हैं, मतलब इंटीजर नंबर है आपके पास वन टू थ्री, मतलब होल नंबर बोल लो आपके पास सिक्स सेवन एट, ये नंबर हो सकते हैं। इधर जो आपके पास एम होता है ये हरदम एन से बड़ा होता है, जो एम होता है वो हरदम एन से बड़ा होता है, ठीक है, ये फॉर्मूला आपके पास। तो बाल्मर ने क्या बोला, बालमर ने बोला कि one by lambda equal to R, अगर आप एन को रख देते हो फिक्स टू, मतलब वन बाई टू का square minus one by M का स्केयर, वेयर एम दो से तो बड़ा रखना है, एन को तीन रखो, चार रखो, पाँच रखो, छः रखो, सात रखो, आठ रखो, तो आप बालमर सीरीज की सारी वेवलेंथ्स को एक्सप्लेन कर सकते हो। बस यहाँ पे दो फिक्स करना आपको, उसको नहीं पता कि क्या क्यों करा, क्या रीजन है, किस लिए है, बोहर एक्सप्लेन करेगा यहाँ पे दो क्यों आ रहे हैं, यहाँ पे तीन चार पाँच क्या मतलब है, वो बोहर एक्सप्लेन करेगा उन सबको, ठीक है। तो उसने बस एक एम्पिरिकल फॉर्मूला बना दिया, तुक्के लगा दिए, ठीक है, इस तरीके से। फिर उसने अपनी सीरीज को एक्सप्लेन करा। उसने बोला कि भाई अगर मैं दो के बाद एम को जस्ट तीन रख देता हूँ, दो के बाद एम को जस्ट तीन रख देता हूँ, तो मैं वेवलेंथ तीन रख के देखो इसमें, तो आपके पास बोलेगा कि one by lambda is equal to R times one by two का स्केयर तो फिक्स है, माइनस वन बाई थ्री का स्केयर। तो यहाँ से आप वेवलेंथ निकाल लेंगे किसकी, अच्छा एक बार तो वेवलेंथ आ जाएगी आपके पास जो बालमर सीरीज की मिनिमम वाली थी, एक बार देखते हैं कितना आता है। One by lambda is equal to R times one by four minus का वन बाई नाइन, तो इसको कर नहीं रहा, मैं बुक में देख लेता हूँ कि कितना था ये आपके पास। हम्म, या था आपके पास सिक्स फाइव सिक्स, मतलब कितना ही आ जाता है, six five six point three nanometre. तो ये वाली आ गई ना वेवलेंथ, रेड की निकल आई जस्ट नेक्स्ट वाले से। तो इसने एक्सप्लेन किया कि भैया अगर मैं एम तो इसको तो दो फिक्स कर लो, इसको तीन रख देता हूँ तो पहली सीरीज आ गई, एच अल्फा लाइन की वेवलेंथ आ गई, wavelength of H alpha. H beta कैसे निकलेगी, वो क्या बोलता है, एच बीटा निकालने के लिए, एच बीटा निकालने के लिए इसी फॉर्मूला में जो एम रखा है उसको तीन रखा था उसको चार रख दो, चार रख दो तो इससे नेक्स्ट वाली लाइन की वेवलेंथ आ जाती है। ये क्या बोलता है, एम को अगर आप पाँच रख दोगे तो नेक्स्ट वाले की आ जाएगी, ठीक है, एम को पाँच रख दोगे तो नेक्स्ट वाले की वेवलेंथ आ जाएगी। फिर उसने लास्ट में क्या बोला कि जो लास्ट सीरीज की जो लास्ट लिमिट निकालनी है, सीरीज लिमिट, ये इसके लिए एम को क्या रख देंगे आप, इनफाइनाइट। एम को इनफाइनाइट रखते हो तो सीरीज लिमिट निकल आएगी, सीरीज लिमिट, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये मैं आपको बता रहा हूँ कैसे, आगे भी आएगा ये आपके पास, वैसे बता रहा हूँ फॉर्मूला में यूज होएगा। अगर आप इससे जस्ट अगले वाला नंबर रख देते हैं दो से तीन, अगर इससे जस्ट अगले वाला नंबर लिख, लिख देते हैं तो आप मैक्सिमम वेवलेंथ निकाल देते हो उस सीरीज की, ठीक है। जस्ट आपके पास एम को अगले वाला नंबर रखना है, अगले वाला नंबर। और अगर आप एम को इनफाइनाइट रख देते हो, एम को इनफाइनाइट रख देते हो तो आपके पास मिनिमम वेवलेंथ आ जाती है। एम को इनफाइनाइट, किसी सीरीज की मैक्सिमम वेवलेंथ निकालनी हो न्यूमेरिकल में, किसी सीरीज की मैक्सिमम वेवलेंथ निकालनी हो तो क्या करेंगे, आ, इस नंबर से जस्ट अगले वाला नंबर वहां पे पुट कर देंगे, मैक्सिमम वेवलेंथ आएगी। मिनिमम निकालनी हो तो क्या करेंगे, इसको इनफाइनाइट कर देंगे, ठीक है। ओके, ये था बालमर ने अपनी सीरीज को एक्सप्लेन कर दिया। फिर जो लेमन पाश्चन बाल्मर आए, उन्होंने क्या देखा कि इस फॉर्मूले से तो हम अपनी वाली सीरीज को भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो लेमन ने बोला लेमन ने इसी फॉर्मूले को देखा और बोला कि अगर आपके पास जो one by lambda is equal to R is equal to जो ये है टू फिक्स करा है, मैं इस टू की जगह अगर वन फिक्स कर देता हूँ तो लेमन सीरीज एक्सप्लेन हो रही है। ठीक है, अगर आप m को, m क्या है यहाँ पे two three four five six up to infinity कुछ भी हो सकता है। तो बताओ मैक्सिमम वेवलेंथ कब मिलेगी, जब इसको जस्ट इससे अगला रखना है। M को टू रख दोगे तो लेमन सीरीज की मैक्सिमम वेवलेंथ मिल जाएगी, m को इनफाइनाइट रख दोगे तो लेमन सीरीज की मिनिमम वेवलेंथ मिल जाएगी। तो मैक्सिमम रखोगे तो इस वाले फॉर्म m को टू रखने से आंसर आएगा 122 नैनोमीटर, और m को मिनिमम रखने से कितना आएगा इक्यानवे नैनोमीटर। ठीक है, यहाँ पे m को इनफाइनाइट रखने से ये लिमिट आई होगी आपके पास। तो ये आपके पास लेमन हुआ, लेमन होगी, बाल्मर होगी। उसके बाद नेक्स्ट सीरीज मिली आपको पाश्चन सीरीज। पाश्चन क्या बोलता है, इसी फॉर्मूले में जो आपके पास इसने वन फिक्स कर लिया, बाल्मर ने टू फिक्स कर लिया, पाश्चन ने तीन फिक्स करा, तो one by three square minus का एम स्क्वायर मेरा M is equal to four five six seven. M को फोर रखोगे तो मैक्सिमम वेवलेंथ, एम को एम को इनफाइनाइट रखोगे तो minimum wavelength. Lyman Balmer Paschen infrared region में, ये अल्ट्रावायलेट रीजन, ये visible region. Lyman series ultraviolet में, बाल्मर सीरीज विजिबल रीजन में, इसके बाद सब इंफ्रारेड रीजन में। इसको यू वी आई से याद किया जा सकता है। पहले इधर वाला अल्ट्रावायलेट, बीच वाला विजिबल, उस साइड वाले सब इंफ्रारेड में। तो लेमन बाल्मर पाश्चन, उसके बाद आई ब्रैकेट और फिर पी फंड। उसके बाद आई ब्रैकेट। अब तो आपको समझ में आ गया होगा ब्रैकेट ने क्या फिक्स करा होगा, चार फिक्स कर दिया। उसके बाद पी फंड आई थी और ये बाद में खोज हुई थी आपके पास, है ना। तो पी फंड ने पाँच फिक्स करा होगा उस फॉर्मूले में, फॉर्मूला वैसा का वैसा ही है। तो एक ने वन फिक्स करा, एक ने दो, एक ने तीन, एक ने चार, एक ने पाँच, इस तरीके से पाँच सीरीज वहां पर खोज हुई थी हमारे पास। ठीक है, ये था हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा, ये था हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा। और इस चीज़ को एक्सप्लेन नहीं कर पाया आपके पास क्लासिकल फिजिक्स, क्योंकि क्लासिकल फिजिक्स के अकॉर्डिंग कंटिन्यूस स्पेक्ट्रा बनना चाह रहा था। तो ये डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ का जिन्होंने फॉर्मूला तो बना दिया, इनको कुछ नहीं पता चला कि ये फॉर्मूला कैसे आया, क्यों आया। तो इसको एक्सप्लेन करने के लिए एटॉमिक मॉडल चल रहे थे, जिसमें से रुदरफोर्ड मॉडल आ चुका था। तो हम बात करते हैं रुदरफोर्ड मॉडल की लिमिटेशंस की। तो रुदरफोर्ड मॉडल की एक बेसिक लिमिटेशन नाइन्थ क्लास में हम सब पढ़ के आए हैं, तो वो तो यहाँ पर भी है, वो चीज़ तो हमको यहाँ पर भी देखनी है। ठीक है, जो बेसिक लिमिटेशन है वो तो सभी पढ़ के आते हैं भाई। ठीक है, तो रुदरफोर्ड मॉडल की एक लिमिटेशन तो यही थी कि आपने बोला कि ये न्यूक्लियस है पॉजिटिव चार्ज, इलेक्ट्रॉन इसके चारों तरफ रिवॉल्व कर रहे हैं, किसमें, सर्कुलर ऑर्बिट्स के अंदर कहीं पर भी। ठीक है, इन्होंने बोला कि मैक्सवेल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी तो ये बोलता है कि वो एक ओसिलेटिंग चार्ज, ओसिलेटिंग चार्ज या फिर बोल लो एसेलरेटिंग चार्ज पार्टिकल जो होता है, एसेलरेटिंग देख लेना स्पेलिंग। एसेलरेटिंग चार्ज पार्टिकल जो होता है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से एमिट करता रहता है कंटिन्यूअसली। तो ये क्या बोलता है, इलेक्ट्रॉन्स अगर रिवॉल्व कर रहा है तो इसकी वेलोसिटी चेंज हो रही है, वेलोसिटी चेंज हो रही है, तो ये यहाँ से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एमिट करेगा, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एमिट करेगा तो जैसे ही ये वेव एमिट करता है तो इसकी एनर्जी कुछ कम होएगी। एनर्जी अगर इसकी कम होएगी तो इसकी ऑर्बिट थोड़ी सी छोटी हो जाएगी। अगर ऑर्बिट छोटी होगी तो इसकी एनर्जी और कम होती जाएगी, क्योंकि इसकी लगातार ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव रेडिएट करता है तो ऑर्बिट छोटी होती होती है, स्पाइरल पाथ फॉलो करके न्यूक्लियस में गिर जाना चाहिए था, जिसकी वजह से एटम स्टेबल ही नहीं रहेगा। जो जो चीज़ें आपने एक्सप्लेन करी वो एक्सप्लेन ही नहीं हो पाएगी। तो आपका पास रदरफोर्ड मॉडल एटम की स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन नहीं कर पाया था, ठीक है। इन्होंने दूसरा ये बोला, दूसरी चीज़ क्या बोली कि ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एमिट होता है ये डिपेंड करता है फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन पर, frequency of oscillation of charge particle पर डिपेंड करता है ये जो वेव एमिट करता है, ठीक है। जो वेव एमिट करेगा फ्रीक्वेंसी पर, और फ्रीक्वेंसी कंटिन्यूअसली चेंज हो रही है क्योंकि आपके पास इसका स्पाइरल पाथ है तो रेडियस कम हो रही है, फ्रीक्वेंसी चेंज होगी, frequency omega equal to two pi nu से चेंज होएगी। तो ये क्या बोलता है कि इलेक्ट्रॉन की ओसिलेट करने की फ्रीक्वेंसी चेंज हो रही है, चार्ज पार्टिकल की फ्रीक्वेंसी चेंज हो रही है, तो जो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एमिट जो डिपेंड करती है फ्रीक्वेंसी पे, ये भी कंटिन्यूअसली चेंज होनी चाहिए। तो मतलब कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है कंटिन्यूअस निकलनी चाहिए, जो आपको स्पेक्ट्रा मिल रहा है that should be continuous, spectra continuous होना चाहिए। पर हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा कैसा है, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा कंटिन्यूअस नहीं है, तो इलेक्ट्रॉन को कहीं पर भी रिवॉल्व करवा देने की वजह से कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रा बन जाना चाहिए था, जिसको हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा जो इधर साइड में चल रहा था, किसी भी गैस का स्पेक्ट्रा जो चल रहा था जो कंटिन्यूअस नहीं आ रहा था, इस चीज़ को भी रदरफोर्ड मॉडल एक्सप्लेन नहीं कर पाया। तो पहली बात, Rutherford model can not explain the stability of atom, atom की स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन नहीं कर पाया क्योंकि इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से एमिट करेगा, जाके न्यूक्लियस में गिर जाना चाहिए, ये चीज़ एक्सप्लेन नहीं करी। दूसरा, अगर इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है तो उसकी फ्रीक्वेंसी के अकॉर्डिंग कंटिन्यूअसली चेंजिंग आपके पास वेव एमिट होनी चाहिए थी कंटिन्यूअस नेचर की, पर ये हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा वगैरह तो कंटिन्यूअस नहीं है, तो ये इस चीज़ को भी एक्सप्लेन नहीं कर पाया, ठीक है। तो मेन बेसिक लिमिटेशन इसकी ये थी। इसको कवर करने के लिए बाद में आपके पास रदरफोर्ड मॉडल के बाद आपके पास बोहर्स मॉडल आया था। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम बोहर्स मॉडल को स्टडी करेंगे। That's all for today. कोई भी डाउट हो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thank you.